हाय स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। सभी बहुत अच्छे होंगे आप, ऐसे उम्मीद कर सकता हूँ मैं। मैं संदीप Saharan, व्याख्याता भौतिक विज्ञान, आज एक नए टॉपिक के साथ अपने YouTube channel physics Pinnacle Saharan sir पर पुनः उपस्थित हैं। आज हमारा भौतिक विज्ञान की टॉपिकों की सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए नया टॉपिक है समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता जब परावैद्युत पदार्थ आंशिक रूप से भरा हो। अगर अब तक किसी बच्चे ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारा ये टॉपिकों की सीरीज़ बहुत लंबे समय तक चलनी है। इसमें हम निरंतर आपको टॉपिक भेजते रहेंगे ताकि आपको आसानी से टॉपिक मिल सकें, इसलिए इसको सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें ताकि सब बच्चे इसका बेनिफिट ले सकें। मैं टॉपिक की शुरुआत करता हूँ। हमने इससे पहले एक टॉपिक पढ़ा था समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक। आप पिछले वीडियो में जाके उस टॉपिक को देख सकते हैं। तो उसमें हमने देखा था कि समानांतर प्लेट संधारित्र कैसा आया था। एक दो प्लेटें थी ऐसे समानांतर प्लेट, एक के ऊपर धन आवेश था तो दूसरे के ऊपर बराबर मात्रा में ऋण आवेश था। सम यानी ये प्लेटें युग्म में होती हैं, आवेशों के युग्म में। युग्म का मतलब होता है कि एक पेयर के अंदर है, एक जोड़े के अंदर है, दोनों पे आवेश समान है परंतु उनकी प्रकृति विपरीत है। जब आवेश समान है, इनका क्षेत्रफल समान है, तो इनका आवेश घनत्व भी समान रहेगा। आज क्या है, आज हमारा टॉपिक है कि इन प्लेटों के बीच में यहाँ कोई एक अन्य पदार्थ यानी अन्य डाइलेक्ट्रिक्स या परावैद्युत पदार्थ की एक कोई प्लेट रख दी जाए तो इस संधारित्र की धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये हमें देखना है। अगर वो क्या धारिता पे प्रभाव पड़ेगा, पड़ेगा तो कितना पड़ेगा, तो उसके लिए हम आज चर्चा करेंगे। तो अब हम शुरू करते हैं। इसका पहले डायग्राम देख लीजिए। डायग्राम में बिल्कुल सिंपल है कि हमने एक पैरेलल प्लेट संधारित्र लिया जिसकी प्लेट ये ए और बी है। एक ए प्लेट के ऊपर धन आवेश है, बी प्लेट के ऊपर ऋण आवेश है। दोनों प्लेटों का समान क्षेत्रफल है और क्षेत्रफल मैंने ए से प्रदर्शित कर दिया, कैपिटल ए इनका क्षेत्रफल है। इन दोनों प्लेटों के बीच की दूरी है वो स्मॉल डी है। वायु में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ई नॉट से रिप्रेजेंट है, ई नॉट से।
ये वायु में या निर्वात में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इन प्लेटों के बीच में। हमने क्या किया, अब एक टी मोटाई की, टी मोटाई की एक परावैद्युत प्लेट लेके आए और वो प्लेट जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना है के, उसको लाके इन प्लेटों के बीच में रख दिया। जैसा ये मैंने रेड बना रखा है लाल रंग का, आप देख सकते हैं ये एक परावैद्युत प्लेट है जिसकी मोटाई कितनी है, इसकी मोटाई है हमारे पास टी और इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना है के, और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसमें कितनी है ई। तो यहाँ आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि ई नॉट जो है ये वायु में है और ई है ये परावैद्युत पदार्थ के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। देखिए अब हम इसकी थ्योरी इस प्रकार लिख सकते हैं कि माना एक समानांतर प्लेट संधारित्र जिसकी प्लेट का क्षेत्रफल ए, प्लेटों के बीच दूरी डी, इनमें के परावैद्युत और टी मोटाई का एक पदार्थ की परत रखी है। हम जान, मैंने आप भी बताया कि निर्वात में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई नॉट और परावैद्युत पदार्थ में ई है, जैसा चित्र में दर्शाया है, वो आप चित्र से ये देख सकते हैं, मैंने यहाँ चित्र में बना रखा है। प्लेटों पर अगर आवेश क्यू है तो पृष्ठ घनत्व कितना होगा, क्योंकि हमें दिखाई दे रहा है एक प्लेट पे धन आवेश और एक प्लेट पे ऋण आवेश है। हम पृष्ठ घनत्व की परिभाषा देख सकते हैं। पृष्ठ घनत्व क्या होता था, आवेश बटे हुए प्लेट का क्षेत्रफल क्यू अपॉन ए। ये हम यहाँ से इसको फर्स्ट इक्वेशन नाम दे सकते हैं कि इन प्लेटों का पृष्ठ आवेश घनत्व sigma is equal to Q upon A है। देखिए हमने पृष्ठ आवेश घनत्व क्यों लिया है, देखो बेटे ध्यान देंगे कि प्लेट क्या है, प्लेट एक टू डी ज्योमेट्री है। कौन सी ज्योमेट्री है, टू डी। आप समझते हैं one D geometry, two D geometry और three D geometry. One D geometry में तो रेखा आती है, एक लाइन आती है, ये वन डी ज्योमेट्री अगर इसके ऊपर चार्ज एक ही रेखा में, यानी या तो एक्स एक्सिस में हो या वाई एक्सिस में या अकेले जेड एक्सिस में हो। टू डी ज्योमेट्री कौन सी होती है, वे ज्योमेट्री जिनके या वे संरचनाएँ जिनका आयतन नहीं निकाला जा सकता लेकिन क्षेत्रफल निकाला जा सकता है, ये भी इसका एक एंगल बनता है। जैसे वर्ग है, आयत है, सर्कल है, ये हमारे क्या होते हैं, टू डी ज्योमेट्री होती है। तो ये प्लेट है जो हमारी, ये आयताकार या वर्गाकार किसी भी रूप में हो सकती है। और थ्री डी ज्योमेट्री वो ज्योमेट्री हैं, वो संरचनाएँ हैं जिनमें आप क्षेत्रफल जो निकालते हैं वो तो निकलेगा ही निकलेगा, साथ में आयतन भी निकलता है। यानी वे संरचनाएँ जिनका आयतन निकाला जा सकता है उनको हम थ्री डी ज्योमेट्री कहते हैं। और प्लेट हमारी क्या है यहाँ पे, टू डी ज्योमेट्री है। और टू डी ज्योमेट्री है तो इसका मतलब यहाँ पृष्ठ आवेश घनत्व काम करेगा, और पृष्ठ आवेश घनत्व को हमने डेल या सिग्मा से लिख दिया। इस बात का ध्यान रखें, जब भी आप किसी भी संरचना, किसी भी पदार्थ, किसी भी आकृति की संरचना के लिए जब आप विभव निकालना चाहें, सॉरी, जब आप धारिता निकालना चाहें, सी बराबर होता है क्यू अपॉन वी. जब तक आपको उस क्षेत्र में विभव का पता नहीं होगा तब तक आप सी की वैल्यू नहीं निकाल सकते। इसलिए ये मैंडेटरी कंडीशन है, ये बहुत नेसेसरी कंडीशन है कि आपको विभव का पता होना आवश्यक है। और विभव के पते के लिए हम क्या कर देंगे, अब हम क्या कर सकते हैं विभव का पता लगाने के लिए, हम इन प्लेटों के बीच में विभव निकाल लेंगे। और विभव का एक्चुअल में क्या होता है विभव, विभव अगर सही तरीके से देखा जाए तो इस क्षेत्र में किसी एकांक आवेश को लाने में किया गया कार्य होता है और उसके अलग-अलग रूप हैं। विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध है। यहाँ हमें किस चीज़ का पता है, यहाँ हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का पता है। और विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध होता है, विभव बराबर है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गुना में प्लेटों के बीच की दूरी। ये हमारा विभव का सूत्र है। तो यहाँ देख लीजिए हम क्या कैसे इसको सोल्व करेंगे। यहाँ हम इसको इस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। यहाँ दो भागों में विभव होगी। एक तो विभव इस डाइलेक्ट्रिक प्लेट के अंदर, जो हमें लाल रंग की प्लेट बना रखी है, इसके अंदर विभव अलग होगा क्योंकि पदार्थ की उपस्थिति है। और जो ये शेष भाग बच गया इसको छोड़कर, यानी जो वायु वाला भाग बच गया, वहाँ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अलग है। अगर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अलग है तो विभव का मान भी अलग होगा। तो यहाँ पर दो तरह की विभव काम करेगी। एक वो विभव जो ई नॉट क्षेत्र के अंदर है, और ई नॉट क्षेत्र कितना भाग है, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये दूरी है प्लेटों के बीच डी, इसमें से टी मोटाई निकाल दो। क्यों? टी मोटाई का हमने ये अलग से पदार्थ रखा हुआ है, तो डी में से टी निकालोगे तो कितना हो जाएगा, डी माइनस टी। तो दूरी कितनी बच गई वायु की, डी माइनस टी। एक तो विभव ये हो गया वी वन, यानी वह भाग जिसमें वायु उपस्थित है के लिए विभव का मान कितना हो जाएगा, ई नॉट वायु में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गुणा में कितने भाग में वायु भरी हुई है, डी माइनस टी में। दूसरा क्या हो सकता है हमारे पास, वो भाग जहां पर हमने जितने भाग को पदार्थ घेरे हुए है, वो पदार्थ का कितने भाग को घेरे हुए है, टी भाग को, और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी है यहाँ पे, ई, वी टू का मान हो गया E two into sorry E into E into T, क्योंकि टी मोटाई में है ये। ये दूसरा विभव हो गया। विभव कैसी राशि है आप सब जानते हैं, विभव अदिश राशि है और अदिश राशि का योग क्या होता है, दोनों को हम बीजगणितीय रूप में जोड़ देंगे। तो कुल विभव क्या हो जाएगा, V बराबर है V one plus We to. और वी वन का मान हमने ये रख दिया और वी टू का मान ये रख दिया, तो हमारा कुल विभव का मान आप समझ गए होंगे कि V बराबर है E zero D minus T plus E into T कैसे आया। T यहाँ पर इस परत की मोटाई है। लेकिन हम ये जानते हैं कि निर्वात और माध्यम की विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं में संबंध क्या होता है। देख लीजिए, इसको मैं दोबारा भी बता देता हूँ। निर्वात में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है K Q upon R square. यहाँ के क्या है, one upon four pi epsilon naught, ऐसे भी लिख सकते हो इसको, Q upon four pi epsilon naught R square. और किसी माध्यम में ई बराबर क्या हो जाएगा, Q upon four pi epsilon naught K R square. आप ई नॉट को ई से भाग दे सकते हैं या ई को ई नॉट से भाग दे सकते हैं, तो दोनों में किस चीज़ का अंतर आया, के का अंतर आया। जब इनको हम डिवाइड करते हैं तो हमें ऐसे मिलेगा E naught upon E is equal to K. और आपको तो ई की वैल्यू निकालनी है, ई की वैल्यू इधर ले जाओ, के को उठा के इधर ले आओ, तो क्या बनेगा हमारे पास, ये वैल्यू बन जाएगी ई बराबर है ई नॉट अपॉन के। इसको उठा के हम कहाँ रख देंगे, इसको उठा के हम पीछे वाली इक्वेशन में जो हमने विभव के फॉर्मूला था उसमें रख दिया। ये ऐसे कैसा रहेगा, E naught D minus T, और इसको वैल्यू को उठाओगे तो यहाँ कितनी हो जाएगी, E naught into K. E naught दोनों में कॉमन आता है, आप ई नॉट कॉमन ले सकते हो, तो ई नॉट यहाँ है, ई नॉट यहाँ है, तो इसको कॉमन ले लिया जाए तो ई नॉट इंटू अंदर क्या बच गया, यहाँ डी माइनस टी बच गया और यहाँ इसके पास टी बाई के बच गया, टी बटे हुए के। गाउस प्रमेय में हमने बड़े अच्छे से एक आर्टिकल पढ़ा था, पिछले वीडियो में जाके देख सकते हो कि किसी चालक प्लेट के कारण, किसी आवेशित चालक प्लेट के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक। तो चालक प्लेट के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, E is equal to sigma यानी पृष्ठ आवेश घनत्व अपॉन एप्सिलॉन नॉट. ये गाउस की थ्योरम से हमने निकाल लिया था। यहाँ ई नॉट की वैल्यू ये यहाँ से उठा के रख दो तो ये वैल्यू बन जाएगी। अब विभव कैसे निकालोगे, विभव का फॉर्मूला क्या बन गया हमारे पास, और पृष्ठ आवेश घनत्व इक्वेशन फर्स्ट से चेक कर लीजिए कि पृष्ठ आवेश घनत्व क्या था। पृष्ठ आवेश घनत्व था आवेश बटे हुए क्षेत्रफल, ये वैल्यू यहाँ रख दो तो हमारे पास लास्ट में ये इक्वेशन सेकंड हमारे विभव की इक्वेशन बन जाएगी। अब हम क्या करेंगे, ये इक्वेशन सेकंड आपको ध्यान रखनी है। जब तक आपको इक्वेशन सेकंड निकल गई, अब हम सूत्र लगा देंगे। संधारित्र की धारिता का सूत्र क्या होता है, सी बराबर क्यू बटे वी. क्यू ऐसे कैसा, वी का मान समीकरण दो से उठा के ये रख दिया, क्यू से क्यू कैंसिल। अब क्या बच गया मेरे पास, ये देखिए ए एप्सिलॉन नॉट ये पलट के ऊपर चला जाएगा क्योंकि ये बटे में, बटे के बटे में है तो नीचे वाली संख्या ऊपर चली जाती है, और नीचे क्या बचेगा, D minus T plus T by K. समीकरण तीन इसका नाम दे दिया। ये हमारा आंशिक रूप से भरे हुए या आंशिक रूप से किसी परावैद्युत पदार्थ से भरे हुए चालक या समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का सूत्र बन जाएगा।
बहुत अच्छा है, पेपर में आने लायक क्वेश्चन है ये। पेपर में कई बार पूछते हैं कि किसी समानांतर प्लेट संधारित्र के मध्य के परावैद्युतांक का एक पदार्थ आंशिक रूप से भरा हुआ है तो उसकी धारिता का व्यंजक बनाइए, तो आप इस आर्टिकल को कर देंगे। अब इसके कुछ केस देख लीजिए। समीकरण तीन में परिवर्तन करते जाना हमने, ये मूल है, समीकरण तीन क्या हमारा मूल क्वेश्चन हो गया। पहला केस कहता है यदि प्लेटों के मध्य केवल वायु हो, देखिए बेटा ध्यान देंगे यहाँ क्या कहता है, ये केवल वायु हो। जब केवल वायु हो तो इसका मतलब क्या हो गया, परावैद्युत पदार्थ की प्लेट की उपस्थिति नहीं है, और उपस्थिति नहीं है तो इसका मतलब प्लेट की मोटाई T is equal to zero की बात करता है। तो हम समीकरण तीन में टी को जीरो रख दो, जब भी टी को जीरो रखोगे तो आपको क्या मिलेगा, ये वाला भाग जीरो और ये वाला भाग जीरो, तो क्या बचेगा सिर्फ C naught is equal to A epsilon naught upon D. ये हमारा उस समय संधारित्र की धारिता है जब वो माध्यम केवल निर्वात हो या वायु हो। सेकंड में कहता है ये यदि प्लेट के मध्य केवल परावैद्युत पदार्थ हो, यानी पूरे के पूरे संधारित्र को किससे भरा हुआ है, परावैद्युत पदार्थ से। जब पूरे का पूरा पदार्थ परावैद्युत पदार्थ से भरोगे तो इसका मतलब उसकी मोटाई कितनी होगी, जितनी प्लेटों के मध्य दूरी है उतनी ही मोटाई की हमें प्लेट का प्रयोग करना पड़ेगा। तो T बराबर है D। आप समीकरण तीन में T is equal to D रखोगे तो देखो यहाँ मैंने रख के दिखा रखा A epsilon naught D minus यहाँ T था तो इसकी जगह D रख दिया, यहाँ भी D रख दिया, तो ये और ये पार्ट पहले वाले दोनों पार्ट क्या हो जाएंगे, आप देखो ये और ये दोनों कैंसिल हो गए क्योंकि एक D plus का है एक माइनस का, तो बच गया क्या D upon के, पलटोगे तो के ऊपर चला जाएगा, तो आपका लास्ट आंसर क्या हो जाएगा, C बराबर है के ए एप्सिलॉन not D. तो इसे ये चेक कर सकते हो कि ये वैल्यू किसकी थी, सी नॉट की, तो ये C is equal to K C naught यानी C greater than C naught. हमने पिछले टॉपिक में भी इसकी चर्चा की थी कि किसी भी माध्यम की उपस्थिति से धारिता बढ़ जाती है। उसके बाद ये कहता है तीसरा केस, यदि टी मोटाई की धातु की पट्टी रख दी जाए, और आपको इस बात का ध्यान होना चाहिए कि धातु होती है उनके लिए परावैद्युतांक का मान अनंत होता है, और जब टी के का मान अनंत होगा तो समीकरण तीन देख लीजिए आप, ये रहा, इस के को अनंत रख के देख लीजिए तो टी बटे हुए अनंत का मान क्या हो जाएगा, जीरो। तो ये वाला भाग काम नहीं करेगा, ये वाला भाग काम नहीं करेगा, तो सी की वैल्यू क्या होगी, A epsilon naught D minus T, जो थर्ड टर्म थी टी अपॉन के वो जीरो बन जाएगी। इस तरीके से हम समानांतर प्लेट संधारित्र के भिन्न भिन्न केस को स्टडी कर सकते हैं, उनको अच्छे से जान सकते हैं। ये था हमारा समानांतर प्लेट संधारित्र का टॉपिक। उम्मीद करूंगा आपको अच्छे से आया होगा। इससे जस्ट आगे का टॉपिक हमारा है, उस टॉपिक की ओर चर्चा कर लेते हैं हम। टॉपिक है गोलीय संधारित्र की धारिता। ये आपको ध्यान हो तो जब हमने संधारित्र के प्रकार पढ़े थे तो उस समय ये सेकंड प्रकार था, गोलीय संधारित्र की धारिता। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, शायद दो हज़ार अठारह और उन्नीस, शायद दो हज़ार अठारह उन्नीस में ये आरबीएससी में पूछा गया था बोर्ड एग्जाम में, ट्वेल्थ में, गोलीय संधारित्र सं की धारिता का व्यंजक बनाइए, और सीबीएसई में भी ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये एग्जाम के अकॉर्डिंग ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, हम एक ये गोला ले लेंगे जिसका केंद्र बिंदु ओ है, इसकी त्रिज्या आर वन है। गोलीय संधारित्र का मतलब ये होगा कि हमें एक दो प्लेटों के गोले लेने हैं, दूसरी प्लेट और ले लीजिए। ध्यान ये रखना कि ये जो दूसरा संधारित्र हमने प्लेट ली है, गोलीय प्लेट ली है, इसका भी केंद्र बिंदु ओ ही होना चाहिए और इसकी त्रिज्या हमने ले ली are to. यानी इन वे गोले जिनका केंद्र बिंदु एक ही हो उनको हम संकेंद्रीय गोले कहते हैं। क्या बोलते हैं उनको? संकेंद्रीय गोले। तो यहाँ ध्यान रखने की बात है कि ये दोनों के दोनों गोले हैं, ये संकेंद्रीय गोले हैं। जो अंदर वाला हमारा गोला है इसकी प्लेट को हम धन आवेश प्रदान करते हैं। इसको कैसा आवेश दिया गया? धन आवेश दिया गया है। अब जैसे ही हमने इसको धन आवेश दिया तो ये प्लस क्यू धनावेश आ जाएगा इसके ऊपर। अब क्या होता है, प्रेरण के कारण जो बाहर का गोला है हमारा, इसकी आंतरिक सतह पर माइनस का आवेगा, कौन सा आवेश आएगा? ऋणात्मक आवेश। और बाह्य परत पे कौन सा आ जाएगा? धन आवेश, क्योंकि ये संधारित्र का सिद्धांत है। हम क्या करेंगे, इसकी बाह्य पृष्ठ को अर्थिंग कर देंगे, ग्राउंडेड कर देंगे। ये मैंने चित्र में दर्शा रखा, देख लो, ये ओ केंद्र है दोनों के लिए। अंदर वाला गोला जो ए है इसकी त्रिज्या आर वन है, बाहर वाले गोले की त्रिज्या are to है। अंदर वाले आवेश को, गोले को हमने कैसा आवेश दे रखा है, अंदर वाले को ये धन आवेश दे रखा है, जिसके कारण जो बी गोला हमारा बड़ा गोला है इसके आंतरिक सतह पर हमारा आवेश कैसा आ गया, इसके आंतरिक सतह पर अगर आप देखोगे तो ऋण आवेश आता है ये। और इसके बाहर वाले पृष्ठ को हमने क्या कर रखा है, अर्थिंग कर रखी है। ये आप देख सकते हो यहाँ अर्थिंग हो रखी है, ये भूसंपर्कित है, जिससे क्या होगा, इस बी गोले के बाहरी शरत परत जो है जिसके ऊपर धन आवेश आना था वो सारे का सारा पृथ्वी के आवेश के कारण निरस्त कर दिया जाएगा। इन दोनों गोलों के बीच में एक माध्यम भरा हुआ है, और वो माध्यम जो भरा हुआ है उसका परावैद्युतांक कितना है, के। तो हम इस गोलीय संधारित्र की धारिता का व्यंजक बनाएँगे। थोड़ी सी थ्योरी देख लीजिए। मैंने इसकी थ्योरी में लिखा हुआ है कि हमने दो सहकेंद्रीय गोले लिए। सहकेंद्रीय मैंने समझा दिया कि वे गोले जिनके केंद्र बिंदु एक ही हो, यानी सबके केंद्र बिंदु संपाती हों। दो गोले लिए हमने, एक ए और एक बी, उनकी त्रिज्या आर वन are to है और आर वन छोटा है are to से। इसका मतलब हो गया कि बड़े वाला गोला है जिसकी त्रिज्या ज़्यादा है वो गोला बी है। भीतरी प्लेट ए पर हमने प्लस क्यू आवेश दिया, बी भाग जो हमारा ये गोला था इसकी आंतरिक सतह पर माइनस का क्यू और बाहरी सतह पर भूसंकर्पित करने पर बाहरी सतह पर उपस्थित धन आवेश पृथ्वी में चला जाएगा, इस जैसे चित्र में दर्शाया है। अब हम यहाँ देखना चाहेंगे कि जब भी आप धारिता निकालेंगे, सी का मान निकालेंगे, सी बराबर क्या होता है, क्यू बटे हुए वी। जब तक आप विभव नहीं निकाल पाएंगे तो मैं ये कह सकता हूँ कि तब तक आप किसी भी प्रकार से सी का मान ज्ञात नहीं कर सकते। तो ये हमारी नेसेसरी कंडीशन है कि हमें विभव का मान ज्ञात करना है। और विभव का मान ज्ञात करने करना कहाँ विभव ज्ञात करना है, ए और बी के बीच में ये वाला जो भाग है यहाँ विभव ज्ञात करनी है हमें। तो विभव ज्ञात करने के लिए हमें दो चीज़ें ध्यान रखनी है, एक तो ए गोले पर विभव और दूसरा बी गोले पर विभव। पहले हम ए गोले पर विभव देखें, ये ए गोला है। आप विभव वाले चैप्टर में जाके इससे लास्ट वाले चैप्टर में मैंने एक टॉपिक समझाया था कि किसी भी गोलीय चालक के कारण विभव, किसी भी गोलीय चालक के कारण विभव का मतलब था कि अगर कोई भी एक गोला है उसके ऊपर चालक आवेश एक समान रूप से फैला हुआ है तो जितना विभव इसके पृष्ठ पे होगा उतना ही विभव इसके अंदर होगा। ये काफ़ी अच्छा कंसेप्ट है। विभव क्या होगा, जितना गोलीय चालक की सतह पर है उसके पृष्ठ पर जितना विभव है उसके संपूर्ण आयतन में आंतरिक भाग में विभव एक समान रहेगा। उस पर हमने न्यूमेरिकल भी किया था, वहाँ से आप इसको एक बार स्टडी कर सकते हैं। यहाँ देखिए दो तरह के विभव होंगे इस अंदर वाले गोले पर। ये अंदर जो गोला है इसके विभव दो प्रकार के होंगे, ध्यान से समझें इस बात को। दो प्रकार के विभव के होंगे, एक तो इसी के ऊपर जो आवेश है प्लस क्यू, इस आवेश के कारण विभव निकाल लेंगे। दूसरा ये जो अंदर वाला गोला है ये बी गोले के अंदर स्थित है, और अभी मैंने क्या कहा, किसी भी गोले के अंदर विभव का मान उतना ही होगा जितना उसके पृष्ठ पर है। तो इसके ऊपर इस जो अंदर वाला ए गोला है, ए गोले पे बी का भी प्रभाव आएगा। क्यों? बी के अंदर है तो बी का जितना विभव पृष्ठ पे होगा वही इसके अंदर भी तो रहेगा। तो यहाँ दो तरह के विभव काम करेंगे। मैंने बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है कि आंतरिक गोले ए पर विभव दो प्रकार से होगा, और वो दो प्रकार कौन-कौन से होंगे। नंबर एक, भीतरी गोले ए पर उपस्थित प्लस क्यू आवेश के कारण, यानी जो अंदर हमारा ए, ये ए गोला है, इसके ऊपर जो धन आवेश है, पहले इसके कारण विभव निकालेंगे, उसका नाम मैंने वी वन रख दिया। विभव का सूत्र आप जानते हैं, one upon four pi epsilon naught, आवेश बटे हुए दूरी की घात एक। अब देख लेना, दूरी का वर्ग नहीं होता या दूरी की घात एक होती है। तो हम जब इस प्लस क्यू के कारण ले रहे हैं तो हम क्या करेंगे, वी वन बराबर है one upon four pi epsilon naught plus Q. विभव अदिश राशि है और अदिश राशि में आवेश के चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा। अगर धन आवेश है तो धन चिन्ह आएगा और ऋण आवेश है तो ऋण चिन्ह का उपयोग किया जाएगा। तो यहाँ हमारे पास कौन सा आवेश है, ए गोले के ऊपर धन आवेश है तो प्लस क्यू, और दूरी कितनी है इसकी, इसकी दूरी कितनी है, यानी दूरी का मतलब इसकी त्रिज्या कितनी है, आर वन. तो हमारे पास पता लग गया कि वी वन का मान ये हो जाएगा। यानी एक तो ये विभव है, दूसरा दूसरा और बड़ा अच्छा समझने का है, ये देख लीजिए, बाहरी गोले पर उपस्थित माइनस क्यू, ये बी गोला है जो हमारा, बाहरी गोला कौन सा है, बी, बी गोले पर उपस्थित माइनस क्यू के कारण विभव वी टू, क्योंकि बाहरी गोले के पृष्ठ पर जितना विभव होगा उसके संपूर्ण आयतन में आंतरिक भाग में वही विभव रहेगा। तो इसके अंदर कौन रखा हुआ है, ए, तो ए के ऊपर ये वी टू भी कार्यरत होगा। तो वी टू की का मान क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught, और बी गोले पर आवेश कितना, माइनस क्यू, और बी गोले की त्रिज्या प्रयोग होगी यहाँ पे, दूरी कौन सी प्रयोग होगी, बी गोले की त्रिज्या, और बी गोले की त्रिज्या कितनी है, are to. ये बात ध्यान रखें, जब हम प्लस क्यू का प्रभाव देखते हैं तो आर वन होगा और माइनस का देखते हैं तो are to होगा, यहाँ गलती नहीं करनी। अब ए पर कुल विभव निकाल लो, कुल विभव क्या हो जाएगा, ए गोले पर V one plus V two, V one का मान ये रख दिया, we to का ये रख दिया, दोनों में जो कॉमन आए उसको कॉमन ले लो। कॉमन क्या रहा है, Q upon four pi epsilon naught common आ गया, अंदर क्या बच गया, यहाँ तो आर वन बच गया और यहाँ are to, तो एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to. इसका एलसीएम ले लो, Q upon four pi epsilon naught ऐसे कैसा, LCM low one upon R one minus one upon R two का एलसीएम आपको लेना था आर वन are to, और ऊपर are to इधर चला जाएगा और आर वन इधर चला जाएगा। तो हमारे पास लास्ट जो इक्वेशन थर्ड है वो क्या बन गई, क्यू वी ए, यानी ए गोले पर विभव का नाम मान है क्यू ब्रैकेट में R two minus R one बटे हुए four pi epsilon naught R one R two. अब हम दूसरे गोले का निकालेंगे, बाह्य गोले पर। बाह्य गोले बी को भू संपर्कित किया है, यानी अर्थिंग कर दी इसकी। अर्थिंग कर दी तो आवेश सारे का सारा कहाँ चला गया, पृथ्वी के अंदर। जब पृथ्वी में आवेश चला गया तो इसका सिंपल सा मीनिंग हो गया कि इसके ऊपर आवेश नहीं है, और आवेश नहीं होगा तो विभव क्या होगा, शून्य। तो इसलिए विभव बी गोले पर विभव कितना हो गया, शून्य। अब हम क्या करेंगे, हम चित्र को देख लो एक बार। चित्र क्या कहता है आपका कि हमें ए और बी संधारित्र ये है, ये वाला भाग है संधारित्र का, बस ये अंदर वाला भाग नहीं है और न ही बाहर वाला है, सिर्फ ये भाग है जो मैंने टिक कर दिया, यानी प्लस और माइनस आवेश के बीच का भाग है।
इस भाग की हमने विभव निकाल लेनी है, जिसको हम बोलेंगे विभवांतर। क्या हो गया? दोनों गोलों के मध्य विभवांतर क्या होगा? वी ए माइनस वी, यानी एक गोले का विभवांतर माइनस दूसरे का। वी ए का मान समीकरण एक से रख दो और समीकरण एक से नहीं, सॉरी, समीकरण तीन में ऊपर हमने वी निकाला है, वी ए का मान, और वी बी का मान शून्य है, शून्य रख दो। जब माइनस करेंगे तो आपका इक्वेशन we विभव क्या बन गया? क्यू ब्रैकेट में R two minus R one बटे हुए four pi epsilon naught R one R two. जैसे ही आपका विभव निकल जाए, इसको इक्वेशन पाँच नाम दे दी। धारिता की परिभाषा लगा दो। धारिता की परिभाषा आप जानते हैं कि C बराबर क्या होता है? आवेश बटे हुए विभव। आवेश, अब यहाँ प्लस माइनस आवेश नहीं लेना, क्यों? क्योंकि दोनों ही प्लेटों पर आवेश का परिमाण समान है, तो आवेश का मान तो Q रहेगा, V का मान समीकरण पाँच से रख दो, Q आवेश से Q आवेश से कैंसिल हो जाएगा, जो बच गया उसको पलट के रख दो। देखो अब ये नीचे वाला भाग फोर पाई एप्सिलॉन नॉट है, ये ऊपर चला जाएगा और नीचे क्या बच गया? R two minus R one. तो इस तरीके से हमारा विभव का मान रखने पर उस संधारित्र यानी गोलीय संधारित्र की धारिता का व्यंजक बन जाएगा। गोलीय संधारित्र की धारिता का व्यंजक कितना है? Four pi epsilon naught R one R two upon R two minus R one. अगर ये तो किसमें है? निर्वात में है, ये बात ध्यान रखें, किसमें है? निर्वात में। अगर माध्यम में निकालना हो तो क्या बन जाएगा? माध्यम में C बराबर है, यानी C डैश बराबर है four pi epsilon naught K R one R two बटे हुए R two minus R one, ये फॉर्मूला बन जाएगा। यहाँ एप्सिलॉन नॉट के साथ उसका परावैद्युतांक आ जाएगा जो पदार्थ भरा हुआ है। आप यहाँ एक चीज देख सकते हैं कि C का जो मान है वो कैसे बढ़ेगा, R2 और R1 के मान का अंतर कम हो जाए। देख लीजिए C व्युत्क्रमानुपाती है, मैं यहाँ लिख देता हूँ C व्युत्क्रमानुपाती है R2 minus R one. अगर इन दोनों त्रिज्याओं के बीच का अंतर कम कर दिया जाए तो C का मान बढ़ जाएगा। इसलिए धारिता बढ़ाने के लिए गोलीय संधारित्र के दोनों गोलों की त्रिज्याएं लगभग समान होनी चाहिए, समान नहीं लेनी। अगर दोनों आर वन are to बराबर कर दिए तो इनका अंतर जीरो हो जाएगा, जीरो होते ही अनंत हो जाएगा। लेकिन लगभग यानी थोड़े से अंतर की लेनी है, उनके बीच में बहुत कम अंतर होना चाहिए। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आएगा। इसको अच्छे से नोट्स भी बना लें, नोट्स बना के एक बार पढ़ें, नहीं समझ में आए पुनः वीडियो को देखें, वीडियो को देखने के उपरांत फिर आप इसको एक बार लिख के देख लें। जैसे ही आप इस डेरिवेशन को करके देखें, मैं 100% श्योरिटी से कह सकता हूं कि आपको ये बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आप अपनी पढ़ाई निरंतर जारी रखें। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।